आप सभी लोग देखते होंगे कि एक मामला, एक मुद्दा हमारे देश में हमेशा चर्चा में बना रहता है और अखबारों अखबारों की सुर्खियों में बना रहता है। वो है खालिस्तान, खालिस्तान आंदोलन और खालिस्तान देश बनाने की मांग। और मुझे लगता है ऐसा कि इस मामले के बारे में आप लोगों को एक सामान्य जानकारी आपके पास होना चाहिए। और इस खालिस्तान आंदोलन के कारण बहुत सारे लोगों को अपनी जान भी देनी पड़ी और हमारे देश की जो प्रधानमंत्री, पहली महिला प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी, उनकी भी हत्या को इससे जोड़कर देखा जाता है। अभी आप लोग देख रहे हैं कि इसका नेतृत्व कौन कर रहा है, अमृतपाल सिंह। और आपने देखा होगा कि एक बड़ा ऑपरेशन चल रहा है पंजाब में और इनके अमृतपाल सिंह के साथी पकड़े गए, लेकिन अभी भी अरेस्ट नहीं हुए हैं, फरार चल रहे हैं। और आप देखते होंगे कि इन्हें भगौड़ा घोषित कर दिया गया है। और इनसे पहले आप लोगों ने एक नाम और सुना होगा, जनरल सिंह भिंडरावाले का। और उसके बाद आपने देखा है कि ऑपरेशन ब्लू स्टार चलाया गया और ऑपरेशन ब्लू स्टार के दौरान जनरल सिंह भिंडरावाले को मार गिराया, मार दिया जाता है। और फिर आप देखते हैं कि इंदिरा गांधी के जो सिख बॉडीगार्ड थे उनके द्वारा इंदिरा गांधी की हत्या कर दी जाती है। और उसके बाद आप देखते हैं कि हमारे देश में सिख विरोधी दंगे होते हैं जिसमें बहुत सारे लोगों की डेथ होती है। और सरकार इस आखिर सरकार के सामने क्या चुनौतियां होती हैं उस पर उस पर भी हम लोग बात करेंगे। बहुत सारे पॉइंट इस तरह के जानने लायक आपको इस क्लास में देखने को मिलेंगे। देखिए, एक तो आप लोग map को देखिए, ये है हमारी प्यारी पृथ्वी और एशिया में आप लोग जाएंगे तो ये है हमारा प्यारा भारत। और आप सभी को मालूम होगा कि 1947 तक पाकिस्तान भी भारत का हिस्सा हुआ करता था। जो आप लोग भारत में पंजाब देख रहे हैं ना, ये पंजाब, और पंजाब का कुछ भाग आप लोगों को पाकिस्तान में भी देखने को मिलेगा। तो इस भाग को अलग करके अलग देश बनाने की मांग उठती रहती है। और भारत के कुछ और भी हिस्से आप देखेंगे, हिमाचल प्रदेश का भी हिस्सा इसमें शामिल है, कुछ और हिस्से देखने को मिलते हैं जो खालिस्तान में शामिल करने की बात होती है। तो आप देखेंगे कि अलग देश खालिस्तान की मांग करने वाले वारिस पंजाब दे संगठन पर पंजाब पुलिस का ऑपरेशन जारी है और अभी ये संगठन इसकी कमान संभाल रहा था। और पुलिस के मुताबिक संगठन के सरगना अमृतपाल अब भी फरार हैं, लेकिन उसके 116 साथियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। और शुरुआती जांच के बाद पंजाब पुलिस ने दावा किया है कि अमृतपाल के ड्रग्स माफिया से संबंध है। वह अलग सिख देश बनाने के लिए पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई के संपर्क में था। ये आप देखिए, पंजाब की पुलिस ने कहा है कि इनके पाकिस्तान से भी कनेक्शन थे।
पुलिस ने यह भी बताया कि खालिस्तान आंदोलन की फंडिंग ड्रग्स माफिया कर रहे थे और पाकिस्तानी एजेंसी ने से अमृतपाल के संगठन को हथियार, गोला बारूद मिल रहा था। और पुलिस ने अमृतपाल को अरेस्ट करने के लिए 10 जिलों में नाकाबंदी कर दी थी, कर दी है और पुलिस की कार्रवाई कार्रवाई बीच एनआईए की आठ टीमें भी पंजाब पहुँच चुकी हैं। जो एनआईए यानी कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है ना, उसकी बात हो रही है और जो टेरर एंगल से पूरे मामले की जाँच भी कर रही है। तो देखेंगे कब तक गिरफ्तार होते हैं। खालिस्तान को अलग देश बनाने के लिए अमृतपाल सैन्य मोर्चे पर भी रणनीति बना रहा था और इसके लिए अमृतपाल ने आनंदपुर खालसा फौज एकेएफ का गठन कर रखा था। और जो आप देखेंगे इनके पास राइफल मिली है, जो गन मिले हैं, उस पर ए ए के एफ लिखा हुआ है, क्योंकि आप देखेंगे कोई इस तरह की फौज खड़ी करता है तो उसके गनों पर, उसकी बंदूकों पर एक कोड वर्ड लिखा होता है एक तरह से। एकेएफ में शामिल लोगों के लिए बुलेट प्रूफ जैकेट की व्यवस्था की गई थी और पुलिस ने अमृतपाल के चार सौ अंठावन करीबियों की पहचान की गई है और जो इस मुहिम में शामिल थे। पंजाब में खालिस्तान को अलग देश बनाने की मांग नई नहीं है, लेकिन हालिया विवाद सितंबर 2022 के बाद तब शुरू हुआ था जब अमृतपाल को वारिस पंजाब दे की कमान सौंपी गई थी। और अमृतपाल सितंबर 2022 में जरनैल सिंह भिंडरवाले के गाँव जाकर एक रैली का आयोजन किया था उसने, और जिसमें जिसमें युवाओं से खालिस्तान के लिए लड़ने का आह्वान किया था। और आप देखेंगे जरनैल सिंह भिंडरावाले जैसी आप देखेंगे पोशाक भी पहनता है वो, और उन्हीं जैसा रहन सहन भी रखता है। और इसके बाद देखेंगे कि अमृतपाल जलंधर, तरनतारन और अमृतसर, गुरुदास गुरुदासपुर में अपना संगठन फैलाना शुरू कर दिया था। और पिछले महीने एक पब्लिक मीटिंग में गृह मंत्री अमित शाह को भी धमकी देते नजर आया था। अमृतपाल खालिस्तान बनाने की मांग को लेकर लगातार मीडिया को भी इंटरव्यू दे रहा था। और आप देखेंगे भारत के संविधान, भारत की न्यायपालिका पर कोई भरोसा ना कहने की बात भी कह रहा था। खालिस्तान आंदोलन मोदी सरकार के लिए कितनी बड़ी चुनौती है, तो पंजाब और राष्ट्रीय राजनीति को करीब से देखने वाले वरिष्ठ पत्रकार मनमोहन शर्मा कहते हैं कि खालिस्तान शुरू से ही एक इंसेंसिटिव मुद्दा रहा है और पंजाब के अलावा इस आंदोलन को विश्व में कई देशों में भी सहयोग मिलता है और यानी इसका क्षेत्र सिर्फ भारत ही नहीं है और दुनिया भर में इसके जो मांग करने वाले होते हैं ना, वो भी रहते हैं। अभी जो पंजाब में ऑपरेशन किया गया उसके बाद कई देशों में जो खालिस्तान समर्थक हैं उन्होंने आंदोलन भी किया और आप देखेंगे भारत की जो एम्बेसी है उस पर भी तोड़फोड़ भी की हुई है। और शर्मा ये भी कहते हैं कि अमृतपाल पर ऑप्शन ऑपरेशन के दौरान जिस तरह से पंजाब पुलिस ने पैसे और हथियार की बात कही है, उससे सीमा पर इंटेलिजेंस की भूमिका पर भी सवाल उठ उठ रहे हैं और इसे ठीक करना भी केंद्र के लिए चुनौती का काम है। और हमारी एजेंसियों का तो आप लोग अंदाजा इससे भी लगा सकते हैं। अभी हाल ही में आपने देखा है कि जम्मू कश्मीर में एक ऐसा व्यक्ति अरेस्ट हुआ है जो आप देख रहे हैं कि कई दिनों से, कई महीनों से जेड प्लस लेवल की सुरक्षा लेकर पूरे जम्मू कश्मीर में घूम रहा था। वो पीएमओ, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस का व्यक्ति बता रहा था, अधिकारी बता रहा था, तो वो अलग मैटर है, लेकिन हम लोग अपनी जांच एजेंसियों को समझ सकते हैं। भिंडरावाले और अमृतपाल की तुलना के सवाल पर मनमोहन शर्मा कहते हैं, उस वक्त केंद्र सरकार ने काफी देर से इस पर एक्शन लिया था, इस बार एक्शन लेने में सरकार ने ज्यादा देरी नहीं की है। और देखिए उस समय इसलिए भी परेशानी खड़ी हुई थी क्योंकि पहले जनरल सिंह भिंडरावाले को कांग्रेस ने काफी मदद भी थी और कांग्रेस के लिए वो प्रचार प्रसार भी करता था। और पंजाब में बार बार क्यों उठ रही है खालिस्तान की मांग? खालसा शब्द अरबी भाषा के खालिस से बना हुआ है और जिसका मतलब होता है शुद्ध गुरु। शुद्ध गुरु गोविंद सिंह ने 1899 में सिख में खालसा पंथ की स्थापना की थी और खालिस्तान इसी खालसा से बना है और इसका मतलब है कि खालसाओं का राज, यानी कि अलग उनके लिए स्वायत्तता हो, एक तरह से राज्य हो। आजादी से पहले उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव रखा था और इस, इस प्रस्ताव का कांग्रेस के भीतर ही तीन नेताओं ने विरोध किया था। इनमें कौन-कौन शामिल था? एक तो आप देखेंगे मोहम्मद अली जिन्ना, क्योंकि इन्हें अपनी पाकिस्तान की मांग चाहिए थी, मुसलमानों के लिए अलग देश बनाने की मांग चाहिए थी। दूसरे थे मास्टर तारा सिंह, ये सिखों की हिस्सेदारी की बात करते थे, इन्हें अलग सिख, सिख समुदाय के लिए देश चाहिए था। एक थे भीमराव अंबेडकर साहब, जो आप देखते हैं दलितों की हिस्सेदारी मिले और अलग निर्वाचन व्यवस्था की मांग करते थे। लेकिन आप देखेंगे कि भीमराव अंबेडकर साहब जो पहले हमारे कानून मंत्री थे, संविधान का पिता भी कहते हैं, उन्होंने उनके अधिकारों की बात की थी, दलितों के, महिलाओं के, दबे कुचलों के, लेकिन उन्होंने अलग देश बनाने की कभी मांग नहीं की थी। इन तीनों मांगों के बाद कांग्रेस में कांग्रेस सत्ते में आ गई थी और हालाँकि अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पास हो गया था, लेकिन तीनों खेमे आंदोलन के दौरान भी अपनी मांगों को पुरजोर तरीके से उठाते रहे हैं। अगर हम लोग मास्टर, मास्टर तारा सिंह और खालिस्तान की मांग की बात करें तो अकाली आंदोलन के संस्थापक सदस्य मास्टर तारा सिंह ही खालिस्तान आंदोलन के अगुवा थे और वरिष्ठ पत्रकार मनमोहन शर्मा के मुताबिक तारा सिंह सिखों को राजनीतिक हिस्सेदारी, हिस्सेदारी देने के हिमायती रहे हैं और आजादी से पहले उन्हें उस वक्त मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान की मांग का समर्थन करने के लिए कहा था। बदले में जिन्ना ने उन्हें उप प्रधानमंत्री बना देने का वादा किया था, लेकिन तारा सिंह ने इस मांग को ठुकरा दिया था उस समय।
आज़ादी के बाद खालिस्तान की मांग जोर पकड़ी और इसकी बड़ी वजह थी पंजाब का विभाजन माना गया और पाकिस्तान के अलग होने के बाद पंजाब दो भागों में बंट गया। सिखों के कई प्रमुख गुरुद्वारे पाकिस्तान शासित पंजाब में चले गए और जिसका मास्टर तारा सिंह ने विरोध भी किया था, क्योंकि आपको बताया ना कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जब पाकिस्तान अलग हुआ तो पंजाब का कुछ हिस्सा पाकिस्तान के कब्जे में चला गया था। फिर आप देखेंगे कि उन्नीस सौ छप्पन में पंडित नेहरू और मास्टर तारा सिंह के बीच एक समझौता होता है और इसमें सिखों के आर्थिक, शैक्षणिक और धार्मिक हितों की रक्षा की बात कही गई और यह समझौता पांच साल तक ही चला और फिर टूट गया। फिर आप देखेंगे मास्टर तारा सिंह ने उन्नीस सौ इकसठ में अलग पंजाबी सूबे की मांग को लेकर आमरण अनशन शुरू कर दिया और तारा सिंह के समर्थन में हजारों सिख एकजुट हो गए। और आप देखेंगे सिखों का कहना था कि भाषा के आधार पर अलग पंजाब राज्य का गठन हो और गुरुमुखी को भी भाषाओं की सूची में शामिल किया जाए। और इस आंदोलन को उनकी बेटी राजेंद्र कौर ने खत्म करवाई और उन्नीस सौ छियासठ में भाषा के आधार पर पंजाब को अलग राज्य बना दिया गया। हालांकि चंडीगढ़ को अलग करते हुए केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। और अभी वर्तमान में आप देखेंगे कि जो चंडीगढ़ है ना, वो हरियाणा और पंजाब की दोनों की राजधानी भी है। फिर आगे आप लोग देखेंगे कि अकाली में टूट और आनंदपुर का अधिवेशन होता है। इसमें क्या-क्या होता है? उन्नीस सौ सड़सठ की बात है। उन्नीस सौ सड़सठ में अकाली दल ने पंजाब में पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई और गुरनाम सिंह को अकाली दल का नेता चुना गया और वे मुख्यमंत्री, चीफ मिनिस्टर बनाए गए। लेकिन दो सौ पचास दिन बाद ही उनकी सरकार में बगावत हो जाती है और लक्ष्मण सिंह गिल के नेतृत्व में सोलह विधायकों ने अलग गुट बना लिया और इस गुट ने कांग्रेस ने समर्थन दे दिया और पंजाब में उन्नीस सौ इकहत्तर तक राजनीतिक उथल-पुथल का दौर जारी रहा। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश विभाजन के बाद पंजाब में इंदिरा गांधी को जबरदस्त समर्थन मिलता है। उन्नीस सौ इकहत्तर तक आप देखेंगे जो आज आप लोग बांग्लादेश देख रहे हैं ना, ये पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था। और उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश की आज़ादी के लेकर भारत के और पाकिस्तान के बीच युद्ध होता है और उस समय आज़ाद हुआ था बांग्लादेश, ठीक है। और हम लोगों ने देखिए उस समय हम लोग चाहते तो उसे अपने में शामिल कर लेते, लेकिन हम लोगों ने ऐसा सोचा भी नहीं था। हम लोगों का भी उद्देश्य था कि इसका अलग हो जाए जो भी मैटर है। और वहाँ भी हम लोग बहुत हद तक मदद तो कर रहे थे, गुप्त तरीके से मदद कर रहे थे। हम लोग बांग्लादेश की जो आप देखेंगे कि आर्मी थी उसे मदद कर रहे थे, उसकी ट्रेनिंग करवा रहे थे, लेकिन हमारी डायरेक्ट आर्मी का कोई लेना देना नहीं था। और हमें भी भरोसा थी हम लोगों को भी कि वहाँ की आर्मी निपट लेगी उनसे। लेकिन जब पाकिस्तान ने हमारे ही ऊपर आक्रमण कर दिया तो फिर हम लोग भी इस युद्ध में शामिल हो गए।
और 1971 में इस चुनाव में अकालियों का पत्ता साफ हो जाता है और इसके बाद फिर शुरू हुई अलग खालिस्तान की मांग। 1973 में अकाली दल ने आनंदपुर साहिब में एक प्रस्ताव पास किया और 1978 में इस प्रस्ताव को दोहराया गया। इस प्रस्ताव में तीन बातें थीं। इन तीन बातों को आप लोग याद रखिएगा। कई लोग आप देखेंगे खालिस्तान अलग देश बनाने की बात होते हैं, कई लोग भारत में ही कुछ स्वायत्तता की बात करते हैं, कुछ छूट की बात करते हैं। तो पंजाब को जम्मू कश्मीर की तरह स्वायत्तता मिले, सिर्फ रक्षा, विदेश संचार और मुद्रा पर केंद्र का दखल रहे। ये आप देखेंगे किसकी बात हो रही है, जो आप लोग देखेंगे ना कि जो आनंदपुर साहिब प्रस्ताव था ना, उसमें ये बातें कही गई थी। और केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ को पूरी तरह से पंजाब को सौंप दिया जाए और पूरे देश में गुरुद्वारा समिति का निर्माण हो और सिखों को सेना में अधिक जगह मिले। ये तीन बातें रखी गई थी। और वैसे भी आप जानते हैं कि जम्मू कश्मीर को जो स्वायत्तता मिली हुई थी, अलग संविधान की बात होती थी, वो सब खत्म हो चुका है। 370 35 से हटा दिया गया है, तो अब तो वहां भी कुछ नहीं बचा हुआ है। फिर आप देखेंगे कि अनशन से हिं-, कैसे हिंसा में बदला खालिस्तान का आंदोलन। तो आप देखेंगे मास्टर तारा सिंह खालिस्तान की मांग को लेकर अहिंसक आंदोलन का सहारा लेते रहे, लेकिन उन्नीस सौ सड़सठ में, सड़सठ में उनकी मृत्यु के बाद खालिस्तान का आंदोलन हिंसा में तब्दील हो गया। इसके पीछे दो बड़ी बातें थी। कौन-कौन सी? एक तो आप देखेंगे बांग्लादेश हरा, बांग्लादेश हारने के बाद पाकिस्तान ने भारत से बदला लेने के लिए छदम युद्ध का सहारा लिया। और आप देखते हैं कि जब कोई आपसे सामने से नहीं जीत पाता है तो पीठ पीछे आप पर वार करने लगता है। और उग्रवादी सिख संगठनों को पाकिस्तान की ओर से फंडिंग और हथियारों की व्यवस्था की गई और पैसे और हथियार की लालच में सिख युवा आ गए और जिससे यह आंदोलन और तेज होता गया। पंजाब बनने के बाद से ही वहां राजनीतिक उथल-पुथल का दौर शुरू हो गया और ज्ञानी जैल सिंह को छोड़कर कोई भी मुख्यमंत्री 5 साल का कार्यकाल पूरा नहीं कर पाया पंजाब में। और राजनीतिक अस्थिरता का फायदा उठाकर आंदोलन के नेता इसे हिंसक बनाते चले गए। फिर आप देखेंगे 1978 आ जाता है और अमृतसर में निरंकारियों ने विवाद से विवाद और भिंडरावाले का उदय होता है। तो आप देखेंगे 1978 में अमृतसर में निरंकार संप्रदाय के साथ अकाली दलों का विवाद हो जाता है और निरंकार समुदाय के लोगों को जीवित गुरु गुरुओं पर विश्वास है, जबकि सिख गुरु गोविंद सिंह के बाद किसी को गुरु नहीं मानते हैं। और दोनों के बीच यह विवाद बरसों पुराना है, लेकिन 1978 में हुए विवाद में 13 अकाली कार्यकर्ताओं की मौत हो गई और इसमें जरनैल सिंह भिंडरावाले के करीबी फौजा सिंह भी शामिल था। और कोर्ट में यह केस चला और निरंकारी संप्रदाय के प्रमुख गुरु बचन सिंह केस में बरी हो जाते हैं। और इसके बाद पंजाब में शुरू हुआ भिंडरावाले के आतंक का दौर। और भिंडरावाले के समर्थकों ने आप देखेंगे 1980 में, कब? 1980 में गुरु बचन सिंह की हत्या कर दी और कई जगहों पर हिंदुओं और निरंकारी समुदाय के लोग मारे जाने लगे।
और फिर आप देखेंगे पंजाब में लॉ एंड ऑर्डर पूरी तरह से ध्वस्त हो जाता है और चरमपंथ के सहारे सिखों में पैठ बनाने के बाद भिंडरावाले ने अमृतसर के पवित्र स्वर्ण मंदिर को अपना ठिकाना बना लिया। अकाल तख्त अकाल तख्त से ही भिंडरावाले सिखों के लिए संदेश जारी करना शुरू कर दिया और बहुत सारे लोग इसे आप देखिए धर्म गुरु मानते थे, संत मानते थे। अकाल तख्त का संदेश सिख समुदाय के लिए सर्वोपरि होता है और जो अकाल तख्त होता है ना, वो सिख समुदाय के लिए पूजनीय भी होता है। उन्नीस सौ बयासी में भिंडरावाले ने अकाली दल से हाथ मिला लिया और धर्म युद्ध लॉन्च कर दिया। पंजाब में खालिस्तान आंदोलन के विरोध में बोलने वाले लोगों को भिंडरावाले उनके समर्थक मौत की घाट उतार रहे थे। और फिर आप देखिए उन्नीस सौ तिरासी में जलंधर की डीआईजी ए एस अटवाल को स्वर्ण मंदिर के सीढ़ी पर गोलियों से भून दिया गया। इसके बाद इंदिरा गांधी ने ऑपरेशन ब्लू स्टार शुरू करने का आदेश दिया था। और जब आप देखिए कि जो ए एस अटवाल साहब थे ना, डीआईजी साहब, इनकी लाश भी उठाने कोई नहीं जा रहा था। फिर कहते हैं किसी ने भिंडरावाले से इजाजत मांगी कि हमारे अधिकारी वहां पड़े हुए हैं, हम लाश उठाना चाहते हैं, तो उनकी इजाजत के बाद वो लाश वहां से हटाई गई थी। तो आप समझ सकते हैं कितना पावरफुल रहा होगा भिंडरावाले। और आप सोचिए कि सेना के जब मतलब आप सोचिए पुलिस को इजाजत लेनी पड़ रही है। ऑपरेशन ब्लू स्टार की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे कि पंजाब में कानून व्यवस्था ध्वस्त होने के बाद इंदिरा सरकार ने राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया। और आर्टिकल तीन सौ बावन को अगर आप लोग पढ़ें तो राष्ट्रीय आपातकाल की बात की गई है और उसी में आर्टिकल तीन सौ छप्पन को पढ़ें आप लोग तो राष्ट्रपति शासन की बात की गई है। पंजाब में IB के अधिकारियों को भेजा गया। खुफिया जानकारी मिलने के बाद सेना ने ऑपरेशन ब्लू स्टार की शुरुआत की और इस ऑपरेशन में स्वर्ण मंदिर के भीतर सेना के टैंक को दाखिल करा दिया गया और ऑपरेशन के दौरान दोनों ओर से भीषण गोलीबारी हुई और आखिर में जनरल सिंह भिंडरावाले मारे जाते हैं। और सरकारी रिपोर्ट में कहा गया कि ऑपरेशन के दौरान तिरासी जवान शहीद हुए, जबकि चार सौ अंठावन चरमपंथी मारे गए। हालांकि सिख संगठनों ने तीन हजार लोगों के मारे जाने का दावा किया था। और इस ऑपरेशन के बाद इंदिरा गांधी जमका जमकर विरोध होता है। कैप्टन अमरिंदर सिंह समेत कई सिख नेताओं ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया था। और आप लोगों को मालूम होना चाहिए जो स्वर्ण मंदिर था ना, उसे भी इससे भारी नुकसान हुआ था और उसी का एक तरह से आप देखिए भावनाएं आहत हुई थी सिख समुदाय की। फिर आप देखते हैं कि इंदिरा बेअंत और आर्मी चीफ की हत्या, हवाई जहाज उड़ाया गया। ऑपरेशन ब्लू स्टार के बाद बब्बर खालसा और अन्य आतंकी संगठन सक्रिय हो जाते हैं और ऑपरेशन के कुछ महीनों के बाद ही प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या कर दी गई और उनकी हत्या उनके सुरक्षा बल में शामिल दो सिख जवानों ने कर दी थी। इंदिरा गांधी के अलावा पंजाब के मुख्यमंत्री रहे बेअंत सिंह की हत्या उन्नीस सौ पंचानवे में कर दी गई थी। बेअंत सिंह कार से एक कार्यक्रम में जा रहे थे, उसी वक्त एक सुसाइड बम से उन पर अटैक किया गया था। फिर आप देखें उन्नीस सौ सतासी में भारत के पूर्व army chief general A S Bed Bed को भी गोलियों से भून दिया गया था।
और कनाडा से लंदन होते हुए भारत आने वाली एयर इंडिया के विमान कनिष्क कनिष्क को उग्रवादियों ने हवा में ही उड़ा दिया था और इस हमले में कहते हैं कि तीन सौ उनतीस लोगों की मौत हो गई थी। हालांकि केंद्र और राज्य के संयुक्त ऑपरेशन की वजह से खालिस्तान आंदोलन की मांग पंजाब में शांत हो गई थी और कुछ समय से आप देख रहे हैं कि अमृतपाल के आने के बाद फिर से ये मांग बढ़ने लगी थी। तो यही कहानी है अभी तक की। आगे क्या होता है इसके लिए अच्छी बात है कि आप लोग न्यूज़पेपर पढ़ते रहा करिएगा। और मुझे लगता है कि सोशल मीडिया का ज़माना है तो मोबाइल स्मार्टफोन आप लोगों के पास है और देश दुनिया के बारे में आप लोग पढ़ते रहते हैं, सुनते रहते हैं, तो अच्छी बात भी है। और किसी टॉपिक के बारे में बात करनी हो तो आप लोग बता सकते हैं, ठीक है।